शेयर बाजार में कई तरह के टर्म्स का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो ट्रेडिंग के दौरान इन शब्दों जैसे face value, stock split, dividend, share buyback terms अक्सर सुनने को मिलते हैं। आखिर ये Face Value क्या होता है? Face Value वो वैल्यू है जब कोई कंपनी आईपीओ के जरिए से पहली बार अपने शेयर जारी करती है तो कंपनी सबसे पहले एक शेयर की वैल्यू निर्धारित करती है। इसे शेयर वैल्यू के नाम से भी जाना जाता है। Face Value को एमआरपी या अंकित मूल्य भी कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर जिस प्रकार हम दिनचर्या में किसी सामान को लेते समय एमआरपी या अंकित मूल्य देखते हैं और उस सामान के प्राइस के बारे में पता चलता है, उसी तरह से शेयर बाजार में भी किसी कंपनी के स्टॉक की Face Value से कंपनी के शेयर की जानकारी ले सकते हैं। वहीं आपने देखा होगा आईपीओ जब लॉन्च होता है तो ज्यादातर कंपनियां Face Value से अधिक मूल्य पर अपने स्टॉक ऑफर करती है, लेकिन Face Value हमेशा फिक्स रहती है। Face Value का शेयर की मार्केट प्राइस से कोई संबंध नहीं होता। Face Value एक, टू, पाँच, दस यहां तक कि सौ रुपये भी हो सकती है, परंतु ज्यादातर समय Face Value दस ही रहती है। हालांकि Face Value तय करने के लिए बाजार की रेगुलेटरी सेबी का कोई पैमाना नहीं है। कंपनी अपनी इच्छा अनुसार इसे तय करती है, जबकि मार्केट प्रीमियम पूर्णतया कंपनी की ग्रोथ, प्रॉफिट और भविष्य पर निर्भर करता है। अपने निवेश की जर्नी शुरू करने व शेयर मार्केट के बारे में पूरी रिसर्च करने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें।